कॉंग्रेस के दिगज नेता राहूल गांधी के एक ट्वीट ने सियासी गलियारों में घमासान मचा दिया है राहूल ने ट्वीट कर कहा है कि दुनिया के लगबग सभी तानाशाहों के नाम M से शुरू होते हैं राहूल गांधी के इसी बयान पर अब हर्याना के ग्रह मंत्री अनिल विज ने बड़ा सवाल खड़ा कर दिया विज ने ट्वीट कर राहूल गांधी से पूछा है कि अगर तानाशाहों के नाम M से शुरू होते हैं तो दुनिया भर में अहिंसा के पुजारी मोहंदास करमचन गांधी के बारे में राहूल गांधी का क्या खयाल है किसानों ने देश में छे फरवरी को चक्का जाम का एलान किया है ऐसे में हरियाना के ग्रह मंत्री अनिल विज ने कहा कि देश में प्रजातंत्र है और सभी को धरने प्रदर्शन करने का अधिकार है लेकिन उससे आम व्यक्ति प्रभावित नहीं होने चाहिए किसान अंदोलन में दوبारा जान फूखने वाले किसान नेता राकेश टिकैट ने पीम नरेंदर मोदी के एक फोन कॉल की दूरी के बयान के बाद वो फोन नंबर पूछा है जिस पर वो पीम से बात कर सके टिकेट के इसी बयान पर विज ने तंज कसा और कहा कि देश में प्रधान मंत्री एक ही होता है इसलिए दिल में अगर इच्छा हो तो वो नमबर ढूनना मुश्किल नहीं है वही किसान आंदोलन को लेकर सड़क का हंगामा सदन तक पहुंचा तो विपक्ष ने इसे ब्रिटीश काल जैसा बता दिया जिसके जवाब में भी हरियाना के ग्रह मंत्री अनील विज ने विपक्ष को आड़े हाथो लिया है अनील विज ने कहा कि शायद विपक्ष ब्रिटीश काल भूल गया है क्योंकि आज जितनी आजादी से हम जी रहे हैं अगर ये विपक्ष को ब्रिटीश काल लगता है तो वे दिशा भ्रमेत हैं अंबाला से अशोक अगरवाल की रिपोर्ट सरक्षे तरीका चक्का जाम जो है वो किसानों ने मिलाया है किस तरीके की तियार यह है क्या तुछ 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 मेरा ये कहना है कि देश में प्रजात अंत्र है हर आजमी को दरने परदर्शन करने का अधिकार है लेकिन उससे आम आजमी की जिंदगी पर भावित नहीं होनी चाहिए और किसानों के मुद्दे पर तो जब शरकार बाचित करने के लिए तायार है परदान मंत्री जी नहीं भी खुला ने मंत्रन दे दिया ज cambi में से इसको खल करने की कोशिश करनी चाहिए और छे तारिक का जो चक्का जहां है उसको टालना चाहिए इस सब विपक्ष जो है वो संसद में भी हंगामा कर रहा है कि जो हालात है देश के ऐसे लगता है कि हम ब्रिटिश काल में ची रहे हैं क्या करें नहीं विपक्ष के पास अब बोलने के लिए तो कुछ है नहीं जनता उसको नकार चुकी है इसलिए इस परकार के जुमले वो इस्तमाल करता है ब्रिटिश काल के उनको याद नहीं है शैद आज जिस हालात में जितनी आजादी से हम जी रहे हैं और अगर वो उसको ब्रिटिश काल के तुलना करता है तो बोध दिशा प्रमित है राहूल गंदी ने ट्वेट किया है कि अधिकतर ताना शाओं के नाम एम से शुरू होते हैं मैंने उनसे पूछा है कि दुनिया बार में इंसा के पुझारी महंदास करमचंद गंदी का नाम भी एम से शुरू होता है उसके बारे में उनका क्या क्याल है ये बल इकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेयर और सब्सक्राइब करें घंडे वाल को लाइब– कि माम इसमा से शुरू होते हैं बberry चैनल को क्रीचिज करते हैं